हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है टेक्नो थेंग्स यहाँ पर आज जो हम प्रोडक्ट देखने वाले हैं जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया है वो है बोट स्टोन का ब्लू तूट स्पीकर तो चलिए देखते हैं उन्बोक्स करते हैं और पैकिंग खलिफकार की आप जानते ही हैं अच्छी खासी करके देते हैं यह लोग पैकिंग हम जो है इसको ओपन कर रहा हैं यह मैंने इसको ओपन किया इस बउक्स को इसके इंदर देखते हैं किस तरीका से रखा गया है हमारे बोट इस्टों मिलेगा हम इस बॉक्स को अलग करते हैं और यहां पर अगर हम बात करें तो यह आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है इसकी ब्रैंडिंग भी की गई है यहां पर गुरू रंधावा जी इसका जो है ब्रैंड अमेस्टरी कर रहे हैं और यह है बोट स्टों ब्लूटूट स्पीकर 1000 तो यह अच्छा स्पीकर है इसको आप जो है यहां पर ले सकते हो कितने का है 14 वाट का है वाटर्रर घ्जिस्टेंस है लिजसित दिजाइन है यहाँ पर बहुति मतलब रिजेट है स्टरॉट Ai यहाँ पर आप इसको देख सकते दूँ चलिए इसको ओपन करते हैं इसे अंदर देखते अगर देखें तो वही सारी चीज़ें इधर भी लिखी हुई हैं तो चलिए इसको हम open करते हैं देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको देखने को मिल रही है तो अगर इसको हम open करें तो देखना पड़ेगा इस तरीके से ओपन होगा यहां पर देखें तो इसको सीधे ऐसे निकालना है यहां पर इसका अठाया यहां पर देख सकते हैं कि इस तरीके से इसको भी हमको इसको cut करना पड़ेगा तो यहां पर हम इसको cut करते हैं cut करने के बाद जो है यहां पर इसको open करते हैं इस तरीके से यहां तो open हो गया यह देखिए और इसके अंदर अगर हम बात करें तो यह देखिए कुछ paper box है जो boatstone के अंदर जो तो manual guidance है कि कैसे आपको उसको assemble करना है कैसे charge करना है सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई है तो paper bug को हम रखते है side में और यहाँ पर इसको हम निकालते हैं इस तरीके से और इसके अंदर accessories जो है उसको भी हम यहाँ पर हटा देते हैं और देखते हैं क्या क्या यह देखे यह भी कभी problem आती है तो चलिए और ऐसे series में आपको बता देता हूँ कि क्या के हमको देखने को मिला है तो यह है आप पर aux cable जो कि आप किसी यह mobile से connect कर सकते हो या फिर car में connect कर सकते हो और यह है आपका data cable जिससे कि आप इसको charge भी कर सकते हो तो charging के लिए भी यहाँ पर दिया हुआ हुआ है तो यह दो ऐसे series निकली है जिसको हम रखते है side में अब जो है हमारा main box जो की है हमारा यह आप इसको देख पा रहा होंगे इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा अब इसको क्या है कि यह थोड़ा सा देखिए ऐसा है यह थोड़ा पीछे को जुका यह और आक्स के लिए यहाँ पर जो है ports दिये हुए हैं तो इसको भी हम कर देते हैं भी बंद क्योंकि अभी चार्ज हमको करना नहीं है अभी हम इसको play करके देखेंगे और इसके अगर हम play और उसकी button की बात करें तो यह देखिए यहाँ पर यह है power on off हम यहाँ पर power को on कर रहे हैं power on you've plugged into Nirvana power on हो गया अब हम इसको किसी मुबाइल से मैं इसको जो है connect कर रहा हूं Bluetooth में और देखते हैं इसकी sound quality कैसी है sound quality हमको यहाँ पर देखना पड़ेगा इसका और Bluetooth device में हम इसको चेक करते हैं connect करके अब मैं दूसरे मोबाइल से इसको सर्च कर रहा हूं इसका जो है discoverable अगर दिखाई देता है तो हम इसको जो है connect करते हैं कि यह ना कनेक्टे तो बोट स्टों 1000 कनेक्ट हो गया Bluetooth device से यह हम इसको कनेक्ट कर चुके हैं और अब हम देख लेते हैं कुछ music play करके जिसमें copyright ना लगे वो वाला music हम देख लेते हैं connect करके तो यहाँ पर हम जो है play करके देखते हैं music play ah man I won't let you down I swear music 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 तो यहां पर देखा आपने कि हमने इसको मॉवाइल से कनेट करके इसमें मैंने कुछ पर देखने को मिलेगी और इस पर बीट्स अच्छे आप बजा सकते हो और ते जहां पर मैंने यहां पर सौंस नहीं चला है क्यों भी कॉपीराइट का इसू आ जाता है तो आप इसको जो है म्यूजिक वगेरा चला के भी देख सकते हैं तो आई होप कि यह प्रोडक्ट भी अ